दोस्तों नमस्कार। दोस्तों 45 गज के मकान पर छत ढलाई का प्लान कर रहे हैं तो कितना खर्चा आएगा दोस्तों डिटेल में आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों छत का खर्चा जानने से पहले आखिरकार हमें देख लेते हैं कि हमें अपने छत के लिए किस किस मटेरियल की आवश्यकता पड़ेगी, कौन-कौन सा मटेरियल दोस्तों हमें मार्केट से ख़रीदना पड़ेगा, देख लेते हैं। दोस्तों सर्वप्रथम मटेरियल की अगर बात करें तो आता है सेंट यानी कि बॉल रेत। दोस्तों होता क्या है कि बहुत सी जगह नदी का रेत भी यूज़ में लेते हैं, तो वो भी मैं बताऊंगा कि वो कितना लगेगा, कितने रुपए का आता है, और एग्रीगेट गिट्टी कितना लगेगा उसके विषय में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों सेंट यानी बॉल रेत और एग्रीगेट यानी गिट्टी को मैं दो तरीके से आपको बताऊंगा, एक क्यूबिक फीट के आधार से, दूसरा ट्रॉली के आधार से, जिससे कि दोस्तों आपको सुविधा होगी अपना मटेरियल खरीदने में। सीमेंट की बात करेंगे, steel यानी सरिये की बात करेंगे, बाइंडिंग वायर यानी पतले तार जो आता है सरिया बांधने का, जाल बांधने का, उसके विषय में बात करेंगे। कवर ब्लॉक जो कि दोस्तों अपने छत के लिए बहुत ही अहम उपयोगी होता है। दोस्तों इसकी अगर कमी हमारे छत में रहती है ना तो इस प्रकार की समस्या हमें छत से लेके भविष्य में आ सकती हैं। तो और दोस्तों यूँ समझ लीजिए आप, अगर अपना छत जो है इस प्रकार की समस्या से जूझ रहा है तो अपना जो छत है वो कुछ समय के बाद ख़त्म हो जाएगा। कितना लगेगा, कितने रुपए का आता है दोस्तों डिटेल में इसके संबंध में हम बात करेंगे, आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। डॉक्टर पेस्टिक, जैसे कि दोस्तों आपने देखा होगा कि छत ढलाई के कुछ समय पश्चात छत में सीलन हमें देखने को आती है। उस प्रकार की समस्या से दोस्तों डॉक्टर पेस्टिक हमें बचाता है। वैसे दोस्तों सीलन आने के बहुत से कारण होते हैं। यदि आप डॉक्टर पेस्टिक एक लिक्विड आता है इसका यूज़ करते हैं, काफ़ी हद तक दोस्तों आप उस समस्या से बच सकते हैं। और दोस्तों स्वाभाविक बात है, अगर अपना छत जो है वो सीलन से बच जाता है तो उस छत में जो लगा हुआ सरिया है वो भी जंग से बचा रहेगा, और अगर सरिया जंग से बचा रहा तो अपना जो छत है वो मजबूत बना रहेगा, आ, उसका लाइफ टाइम बढ़ जाता है। कितना लगेगा, कितने रुपए का आता है डिटेल में दोस्तों इसके संबंध में हम बात करने वाले हैं आगे, वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। Light fitting, fan box, pipe हम अपने छत में लगाने वाले हैं तो उसका कितना खर्चा आएगा वो भी देखेंगे। साथ ही साथ दोस्तों लेबर मिस्त्री यानी कि ठेकेदार का कितना खर्चा आएगा और आज के हिसाब से जो ठेकेदार का क्या खर्चा चल रहा है और उस खर्चे के अंतर्गत वो हमें क्या क्या कार्य करके देंगे उस पर भी हम डिटेल में बात करेंगे। जिसके से होता क्या है दोस्तों, हमें जानकारी के अभाव के कारण हमसे ज़्यादा पैसे ले लिए जाते हैं। तो आज मैं आपको पूरी डिटेल में आपको लेबर मिस्त्री यानी कि ठेकेदार का खर्चा बताने वाला हूँ, आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो दोस्तों सर्वप्रथम हम देख लेते हैं कि 45 गज के मकान पर छत का कार्य करवाने में हमारे सेंट यानी कि बालूत कितना लगेगा। दोस्तों अगर हम क्यूबिक फीट की बात करें तो दोस्तों ये आपके इसमें लगने वाला है 135 क्यूबिक फीट लगेगा। अगर ट्रॉली की बात करें तो दोस्तों आप इसे दो ट्रॉली मान के चल सकते हैं, ये ट्रॉली की साइज़ पर निर्भर करता है। दोस्तों भाव की अगर बात करें तो साठ रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से मिलता है। गुणा अगर हम करते हैं दोस्तों तो ये बनता है हमारे इसमें आठ हज़ार सौ रुपये का।
सेंट यानी बाल रेत। एग्रीगेट यानी गिट्टी की बात करें तो ये भी दोस्तों आपको सेम क्वांटिटीज की रहेगी, यानी कि 135 क्यूबिक फीट ही रहेगी दोस्तों। ट्रॉली भी सेम और क्यूबिक फीट भी सेम। गुणा अगर हम करते हैं दोस्तों तो पचास रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से अभी इसका रेट चल रहा है। गुणा करते हैं दोस्तों तो ये बनता है हमारे छः हज़ार सात सौ पचास रुपये का एग्रीगेट यानी गिट्टी। सीमेंट की बात करें, सीमेंट दोस्तों इसमें हमारा लगेगा बत्तीस बैग सीमेंट लग जाएगा। भाव की अगर बात करें तो अभी चल रहा है दोस्तों अल्ट्राटेक का जेके सुपर का रेट है वो तीन सौ साठ रुपये पर बैग के हिसाब से, चूँकि पचास किलो का आता है दोस्तों। छत के लिए जो सीमेंट सबसे अच्छी मेरे हिसाब से अगर मैं आपको बताऊं तो जेके सुपर का सीमेंट काफ़ी अच्छा है दोस्तों। इसका अगर हम यूज़ करते हैं तो छत में छत ढलाई के जो दूसरे दिन क्रैक हमें देखने को मिलते हैं उस पर समस्या से काफ़ी हद तक दोस्तों इसमें कम देखा गया है। इसका अगर हम यूज़ करते हैं तो काफ़ी हद तक दोस्तों उस क्रैक की जो समस्या आती है बहुत कम आती है। और इसके अलावा दोस्तों आप अल्ट्राटेक का सीमेंट यूज़ कर सकते हैं, ड्रागार्ड का आता है माइक्रो फाइबर फाइबर का वो यूज़ कर सकते हैं, M P Birla perfect cement use करते हैं। काफ़ी अच्छा सीमेंट दोस्तों अपने छत के लिए होता है। लेकिन दोस्तों इसमें का विशेष ध्यान रखिएगा, जो सीमेंट अपना नॉर्मल सादा सीमेंट आता है वही अपने छत के लिए यूज़ करें, ठीक है, जो काफ़ी अच्छा रहता है। उससे किसी प्रकार कोई समस्या हमें छत से लेकर भविष्य में नहीं आती हैं। गुणा अगर हम करते हैं दोस्तों तो ये इसका खर्चा हमारे सीमेंट सीमेंट का आ जाता है ग्यारह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये का। दूसरा दोस्तों ये जो मैं आपको सैंड एग्रीगेट सीमेंट का जो क्वांटिटी जो मात्रा में बता रहा हूँ ना, छत का थिकनेस यानी छत की जो मोटाई है पाँच इंच के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। आगे बात करेंगे दोस्तों steel यानी सरिया। तो सरिया दोस्तों इसमें आपके लगने वाला है तीन क्विंटल। चूँकि दोस्तों ये जो सरिया मैं आपको बता रहा हूँ ना फुल ही दस एम के हिसाब से बता रहा हूँ। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि आप अपना छत का जाल दस एम एम बारह एम एम मिक्स सरिया से बनाना चाहते हैं, यानी कि आधा आधा लगाना चाहते हैं, या फिर आप बारह एम का फुल ही सरिया अपने छत में छत की जाल में लगाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। भाव की बात करें तो अभी चल रहा है दोस्तों तिरसठ रुपये पर किलो के हिसाब से, जो कि दोस्तों मोयरा कंपनी का सरिया का ये रेट बता रेट मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों यदि आप अदर कंपनी का सरिया खरीदते हैं ना तो पचपन अट्ठावन साठ रुपये में भी आपको अभी मिल जाता है। गुणा अगर हम करते हैं दोस्तों तो ये बनता है हमारे इसमें अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये का steel यानी कि सरिया। आगे बात करेंगे बाइंडिंग वायर यानी कि पतले तार का। दोस्तों पतला तार इसमें आपके लगने वाला है चार किलोग्राम, जो कि दोस्तों ये जो मैं पतला तार आपको बता रहा हूँ ना फुल ही जो सरिया बांधने का है, जाल बांधने का, वो मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों होता क्या है कि बहुत सी जगह जो शटरिंग का कार्य किया जाता है ना उसमें पतले तार का यूज़ भी किया जाता है, तो वो तार दोस्तों आपके एक्स्ट्रा लगेगा, आप उसे एक्स्ट्रा लेके चलिएगा। भाव की अगर बात करें तो मेन सरिया से दोस्तों इसका भाव रहता है टाइट, यानी अभी चल रहा है सौ रुपये पर किलो के हिसाब से। गुणा अगर हम करते हैं ना दोस्तों चार सौ रुपये का हमारे पतला तार बनता है। दूसरा दोस्तों ये नंबर से आता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ ये अट्ठारह नंबर लगेगा।
आगे बात करेंगे हमारे मटेरियल में सबसे अहम जो मटेरियल है वो है कोर ब्लॉक के विषय में। दोस्तों कोर ब्लॉक की अगर कमी हमारे छत में रहती है ना तो इस प्रकार की समस्या हमें छत से लेकर भविष्य में आ सकती हैं। कितना लगेगा देख लेते हैं। तो दोस्तों ये आपके इसमें लगने वाला है सौ नग लगने वाला है दोस्तों, आता है मात्र दो रुपये का एक, जो कि बनते हैं केवल दो सौ रुपये। अब दोस्तों आप खुद ही दिमाग लगाइए, खुद आकलन लगाइए कि मात्र दो सौ रुपये का जो कोर ब्लॉक है, काम इसके बहुत ज़बरदस्त है दोस्तों। मतलब आप सरल भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं, चाहे दोस्तों आपने कितना ही अच्छा सेंट ख़रीदा हो, एग्रीगेट ख़रीदा हो, सीमेंट steel सब अपने अच्छा ख़रीदा हो, इसकी अगर कमी रहती है तो सब जो आपने खर्चा किए हैं सब बेकार चला जाता है। इसको दोस्तों अगर मैं एक तरीके से और आपको समझाने की मैं कोशिश करूं तो दोस्तों चाहे आपने कितना ही स्वादिष्ट भोजन क्यों ना बनाया हो, यदि उसमें आप नमक की कमी रखते हैं तो अपना जो भोजन है वो बेस्वाद हो जाता है। उसी प्रकार से दोस्तों हमारे कोर ब्लॉक का कार्य होता है। अगर आपने जो छत में खर्चा किया है, अगर इसकी कमी रही है ना तो सब बेकार अपना चला जाता है। आप इसे ज़रूर से ज़रूर लगाइएगा दोस्तों। और ये जो जानकारी मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये कोई अदर आपको जानकारी नहीं देता है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने परिजनों को, अपने सगे संबंधियों को भी ये वीडियो सेंड करें, जिससे कि दोस्तों उनको ध्यान में रहें, उनको अनुभव में रहें कि इस प्रकार से भी अपना छत का कार्य किया जाता है, जिससे कि दोस्तों उनका छत मजबूत बने, किसी प्रकार की कोई समस्या उनके छत से लेकर भविष्य में ना देखनी पड़े। दूसरा दोस्तों उनका छत किसी भी साइज़ का क्यों ना हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, वीडियो बना दूंगा, ठीक है, तो आप ज़रूर शेयर करिएगा। बात करते हैं दोस्तों डॉक्टर पिस्टिक का। तो जैसे कि दोस्तों आपने देखा होगा कि छत ढलाई के कुछ समय पश्चात छत में सीलन आने लगती हैं। वैसे दोस्तों सीलन आने के बहुत से कारण होते हैं, सीलन देखने को मिलती हैं। दोस्तों यदि आप डॉक्टर पिस्टिक का जो लिक्विड आता है इसका अगर यूज़ करते हैं तो काफ़ी हद तक दोस्तों उस समस्या से आप बच सकते हैं। और दोस्तों यदि आप अपना छत है जो कि सीलन से बचा पाते हैं तो उसमें लगा हुआ जो सरिया है ना दोस्तों वो भी जंग से बचा रहेगा। और स्वाभाविक बात है दोस्तों, अगर अपना सरिया जंग से बचा रहा तो अपना छत का लाइफ टाइम बढ़ जाता है, उसकी मजबूती हमेशा के लिए बरकरार बनी रहती है। कितना लगेगा देख लेते हैं दोस्तों। ये आपके इसमें लगने वाला है चार लीटर लगेगा दोस्तों, आता है मात्र डेढ़ सौ रुपये पर लीटर के हिसाब से, गुणा अगर हम करते हैं छः सौ रुपये का आपके बनता है। बात करेंगे आगे light fitting fan box pipe का, तो इसका खर्चा दोस्तों हमारे पैंतालीस गज के लिए दोस्तों समझ के चलिए आप एक हज़ार रुपया खर्चा आपके इसमें आ जाता है। आगे बात करेंगे दोस्तों लेबर मिस्त्री का कितना खर्चा इसमें आने वाला है। जैसा कि दोस्तों लेबर मिस्त्री का जो खर्चा होता है वो स्क्वायर फीट के हिसाब से नापा जाता है, ठीक है। मेरे यहाँ की अगर मैं बात करूँ, बहुत सी जगह दोस्तों गज के हिसाब से भी नापा जाता है। स्क्वायर फीट में भी बताऊंगा दोस्तों आपको मैं, जिससे कि आपको ध्यान में रहे। पैंतालीस गज यानी कि यूँ समझ लीजिए स्क्वायर फीट में आपका जो छत बन रहा है वह बन रहा है चार सौ स्क्वायर फीट का छत बन रहा है, यानी कि पैंतालीस गज का। अब दोस्तों ठेकेदार मिस्त्री का जो खर्चा होता है ना वो स्क्वायर फीट के हिसाब से जोड़ा जाता है, जो कि अभी का रेट चल रहा है दोस्तों तीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लेते हैं। लेकिन दोस्तों अपना जो छत क्या है, छोटा है, तो इसका इसका जो हिसाब रहता है थोड़ा उदड़ा रहता है। तो दोस्तों इसका खर्चा हम मान के चल सकते हैं पंद्रह हज़ार रुपये का, ठीक है। जिसके अंतर्गत दोस्तों जो भी ट्रांसपोर्ट का खर्चा आता है ना, वो भी इसी में ऐड होता है। उसके अलावा शटरिंग लगाना, जाल बांधना, मिक्सर मशीन का जो भी खर्चा होता है वो सभी इसी के अंतर्गत ऐड किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों हमें कोई अदर चार्ज देने की ज़रूरत नहीं होती। पंद्रह हज़ार जो मैंने आपको बताया है ये अलग अलग जगह पर थोड़ा कम या फिर ज़्यादा भी हो सकता है। आपके एरिया में क्या रेट रेट ले रहे हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और कहाँ से आप ये वीडियो देख रहे हैं वो भी मुझे बताइएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने देख लिया है कि पैंतालीस गज की छत में हमारे इस प्रकार से मटेरियल लगने वाला है, ठीक है, और इतने रुपए का लगभग वो लगने वाला है। सभी खर्चा अगर हम जोड़ते हैं ना दोस्तों, टोटल खर्चा आपके इसमें आने वाला है बासठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये का आपके इसमें खर्च आने वाला है। दोस्तों यदि आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपनों परिजनों को शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।